Hello and welcome back to the NOOBERS community. आज हम फिर से वापस आ चुके हैं आप लोगों के लिए एक अलग सीरीज़ हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि जैसा आपको पता होगा free games, एपिक games के जो जितने free games थे उनके लिए एक हमने अलग सीरीज़ किए थे और उस सीरीज़ में ऑलरेडी चार वीडियो पब्लिश हो भी चुके हैं। तो ये जो सीरीज़ है ये steam के free games के ऊपर है और अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे ही और भी जितने भी प्लेटफॉर्म्स जो जैसे steam, एपिक, इसके साथ जियो जी गैलेक्सी लॉन्चर, उन पे जितने भी free games अवेलेबल हैं जो टेम्प्रेरी परमानेंट, उनके बारे में और भी वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, हमारे चैनल को subscribe कर देना है और साथ ही साथ कमेंट में आपको लिख देना कि आपको किस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के लिए free games चाहिए। तो इस वीडियो को लंबा ना खींचते हुए फटाफट हम games की तरफ ही बढ़ जाते हैं और इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे games बताने वाला हूँ जो कि इतने पॉपुलर नहीं हैं। उनमें से हाँ एक गेम बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बट बाकी जो चार games हैं इतने पॉपुलर नहीं हैं, बट स्टिल आप अगर वो गेम खेलते हैं तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। वो आप एक बोल सकते हैं अच्छा खासा फ़न है आपके लिए। तो स्टार्ट करने से पहले और मैं पहली गेम बताऊं उससे पहले मैं आपसे फिर से एक बार और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप ज़रूर से हमारे चैनल को subscribe कर दें, बेल आइकन दबा दें और साथ ही साथ रेगुलर free game के अपडेट्स के लिए आप हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे free games के अपडेट्स, साथ ही जो games पे रेगुलर डिस्काउंट्स चलते रहते हैं उसके बारे में भी अपडेट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम अपने सबसे पहले गेम की बात कर लेते हैं। उससे पहले आपके पीसी में steam इंस्टॉल्ड होना चाहिए। अगर आप में steam इंस्टॉल्ड नहीं है तो आप steam डॉट कॉम पे जा सकते हैं और वहाँ से steam का लॉन्चर डाउनलोड कर सकते हैं। और ये games क्लेम करने के लिए आपको, जैसे मैंने बताया, ये steam की free games के बारे में है। तो अगर आपके पास steam नहीं है तो आप सबसे पहले जाके steam डाउनलोड कर लें, steam पे एक अकाउंट क्रिएट कर लें। आपको कुछ नहीं करना है, जाके steam डॉट कॉम पे आपको एक फ्री अकाउंट बना लेना, उसमें पेमेंट या कोई चार्जेस इन्वॉल्व नहीं है, आपको सिंपल एक अकाउंट बनाना है। वही सेम अकाउंट को आपको लॉन्चर में भी लॉगिन कर लेना है। सबसे पहले गेम की तरफ बढ़ते हैं और उसके लिए सबसे पहले जाते हैं हम अपने steam की तरफ। तो steam पे आने के बाद आपको पहले गेम सर्च कर लेनी है। तो गेम का नाम है Black Squad और Black Squad के साथ साथ आपको एक और चीज़ फ्री मिलेगी, उसके दो डीएलसी पैक्स, क्योंकि Black Squad का जस्ट अभी थोड़े टाइम पहले जुलाई मंथ में ही फोर्थ ईयर एनिवर्सरी था, तो उन्होंने fourth year anniversary DLC pack launch किए थे। तो दो दो डीएलसी पैक आपको साथ में फ्री मिल जाएंगे। Black Squad के रिव्यूज़ भी आप अगर देखें तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, मोस्टली पॉजिटिव रिव्यूज़ ही हैं और वो भी एट्टी थाउजेंड से ज़्यादा लोगों ने इसको रिव्यूज़ दिए हैं। तो आप उस हिसाब से समझ सकते हैं गेम अच्छा खासा क्रेज़ है, बट उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है मार्केट में, बट गेम के रिव्यूज़ अच्छे हैं। गेम एक First Person Shooter गेम है, बट आपको फॉर श्योर मज़ा ज़रूर से आने वाला है। ग्राफिक्स थोड़े कम होंगे but it's a fun game दो।
तो दूसरे गेम के बारे में बता दें, दूसरी गेम है Trove. Trove आपको एकदम minecraft वाली फील देगी। Trove एक बोल सकते हो आप सस्ता minecraft सा है, exact true copy of Minecraft है वो। उसके भी रिव्यूज़ बहुत सारे अच्छे ही हैं, क्योंकि आपको पता ही है एग्जैक्ट अगर रेप्लिका अगर कोई minecraft का बनाता है, और minecraft एक वेल पेड गेम है, अराउंड टू थाउजेंड थ्री थाउजेंड की गेम है। हाँ, लोग टी लॉन्चर से लॉन्च कर लेते हैं, बट वो लीगल नहीं है आई थिंक सो। तो उसके जगह आप एक उसका अल्टरनेट यूज़ कर सकते हो Trove, और इस पर रिव्यूज़ भी आप देख सकते हो, नाइन्टी थाउजेंड प्लस रिव्यूज़ है। और Trove आप डाउनलोड कर सकते हो, Trove के रिव्यूज़ भी अच्छे हैं। इसके भी डी एल सी पैक्स हैं, बट वो डी एल सी पैक्स अभी के लिए तो पेड हैं। आप चाहें तो डी एल सी पैक भी बाई कर सकते हैं, but D L C pack buy करने से अच्छा है कि आप सीधा फिर minecraft ही बाई कर लें, क्योंकि डी एल सी पैक यहाँ पे अठारह सौ दो हज़ार के हैं, तो उससे ज़्यादा तो आप सीधा जाके minecraft बाई कर लेंगे दो हज़ार में, वो बेटर ऑप्शन है। बट अगर आपको फ्री में जाना हो तो rather than going cracked version of Minecraft and all, आप Trove को सेलेक्ट कर सकते हैं। और Trove कोई ज़्यादा पुरानी गेम है भी नहीं, तो ग्राफिक्स आपको मतलब प्रिटी सिमिलर टू minecraft ही, आपको आप बोल सकते हो आपको एग्जैक्ट minecraft वाली वाइब्स आएंगी। थर्ड गेम है, और थर्ड गेम तो मैं क्या ही बताऊँ, थर्ड गेम तो आप सबने सुनी होगी, वो है सी एस गो। और सी एस गो सबको पता है, सबने खेली है। वैलोरेंट के बाद जो सबसे ज़्यादा टैक्टिकल Multiplayer गेम है वो बोल सकते हो आप सी एस गो ही रही होगी। सी एस गो में भी वैलोरेंट से भी ज़्यादा पॉपुलर रही है, क्योंकि सी एस सी एस गो ने दो हज़ार बारह से लेके दो हज़ार बीस तक आठ साल मार्केट में रूल किया है, और उससे पहले सी एस वन पॉइंट सिक्स उसने अराउंड दस बारह साल मार्केट को रूल किया है। तो इतना ज़्यादा पॉपुलर गेम किसने नहीं सुना ये तो मैं मान ही नहीं सकता, बट अगर नहीं सुना है तो आप C S go of course download कर सकते हैं। और सी एस गो में भी एक नया अपडेट आने वाला है जो कि सी एस टू पॉइंट ओ है, आपने उसके बारे में भी सुना होगा। सी एस टू पॉइंट ओ इसी साल रिलीज़ होने वाला है, जो कि आपको सी एस गो के ही ऑफिशियल उसमें आपको जो कि आपको सी एस गो के ऑफिशियल उसमें ही अपडेट मिल जाएगा। तो आपको कुछ नहीं, सी एस गो को डाउनलोड करके रखना और सी एस गो खेलते रहना है। आप अगर वैलोरेंट से बोर हो चुके हैं तो आप वापस switch back to C S go कर सकते हैं। स्विच और आप रिव्यूज़ भी देख सकते हैं, अराउंड सेवन पॉइंट फाइव मिलियन लोगों ने यहाँ पे वेरी पॉजिटिव रिव्यूज़ दिया है, और आई थिंक सो इससे ज़्यादा रिव्यूज़ तो कम ही गेम्स के आपको मिलेंगे। हाँ, कुछ स्टोरी मोड गेम्स होंगी, उनके चांसेस है कि इतने हाई रिव्यूज़ हों, बाकी तो आई डोंट थिंक सो कि कितनी और कोई गेम होगी, कोई Multiplayer गेम होगी जिसके इतने अच्छे खासे रिव्यूज़ हो सकते हैं। तो फोर्थ गेम की तरफ बढ़ लेते हैं। चौथा गेम है हमारा Smite. Smite मैंने एपिक गेम्स के उसमें भी आपको बताया था, और जिन लोगों ने वहाँ से क्लेम किया उन लोगों ने एक रिव्यूज़ जो दिए हैं बहुत ही पॉजिटिव रिव्यूज़ दिए हैं इस गेम के बारे में। गेम बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और इस गेम के अराउंड सिर्फ steam पे forty million plus player base है, तो आप खुद ही समझ सकते हैं गेम कितनी ज़्यादा पॉपुलर है। हाँ, स्टिल एन अनरेटेड गेम, क्योंकि ये कोई ट्रिपल ए टाइटल नहीं है, किसी बड़े स्टूडियो ने नहीं बनाया, बट गेम के रिव्यूज़ बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। गेम सिर्फ अराउंड छः से सात साल हुआ है मार्केट में, लेकिन रिव्यूज़ बहुत ज़्यादा, मतलब आप बोल सकते हो, आप steam पे भी देख सकते हो वन लाख प्लस रिव्यूज़ हैं, फिर भी मोस्टली पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं।
और इसमें आपको 40 प्लस मिलियन प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। तो वो आप समझ सकते हैं मल्टीप्लेयर में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। साथ ही साथ इसमें आप as an gods character play कर सकते हो। इसमें 125 प्लस प्लेबल कैरेक्टर्स हैं और इसमें अब जस्ट अभी नया सीज़न लॉन्च हुआ है, नया मैप लॉन्च हुआ है और नए गॉड्स भी इंट्रोड्यूस हुए हैं। और इसमें आप चाहे तो आप थॉर भी बन सकते हो और थॉर का वेपन भी यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप एक थॉर फ़ैन हो तो आपके लिए तो अब कोई भी नॉर्स मैथोलॉजी या किसी भी माइथोलॉजी के फ़ैन हो तो आपके लिए ये गेम बहुत अच्छा है। अब ये गेम में एक वैसे देखा है जॉनर वाइज तो ये एक्शन एडवेंचरर है, बट मल्टीप्लेयर बहुत ज़्यादा सही है इसका। एक्शन एडवेंचर नॉर्मल किसी एक आप बोल सकते हो नॉर्मल एक्शन एडवेंचर से तो बहुत ज़्यादा ऊपर है। तो फिफ्थ गेम है हमारा Alien Swarm. Alien Swarm यहाँ पे हमने सर्च कर लिया। Alien Swarm आपको मैं बताऊँ Alien Swarm के गेम के बारे में, उससे पहले मैं जैसे बोला ये गेम वॉल्व के द्वारा डेवलप और पब्लिश किया गया। अगर वॉल्व का नाम अगर आपने नहीं सुना तो Valve was included in the development and publishing and production part of the C S G O and even Dota two, जो कि steam की one of the famous games है। Steam की ही नहीं, फ्री Multiplayer games में बहुत ज़्यादा फेमस games हैं सी एस सी एस गो और डोटा टू। वो सेम पब्लिशिंग हाउस ने ये गेम बनाया, तो आप रिव्यूज़ तो अच्छे खासे एक्सपेक्ट कर ही सकते हो। रिव्यूज़ अच्छे खासे हैं बट प्लेयर बेस बहुत छोटा है इसका, बट फिर भी आप एक अच्छा GAMEPLAY आपको मिल सकता है। आपको अगर आपने एलियन दूसरी games खेली हैं तो उस अगर उससे कंपेयर करो तो आपको इसमें भी मज़ा आने वाला है। मतलब ऐसा कोई आप बोल सकते हो इतने लो ग्राफिक्स होने के बावजूद इतनी कोई ख़राब गेम नहीं है, ग्राफिक्स लो हैं बट ऐसे आपको थोड़ा तो मज़ा आएगा इस गेम में। तो ये एक कोऑपरेटिव Multiplayer गेम है, तो आपको ज़रूर से मज़ा ज़रूर आने वाला है। और रिव्यूज़ भी अगर आप इस गेम के देखेंगे, भले ग्राफिक्स के बारे में लोगों ने कंसिडर किया है बट ग्राफिक्स के साथ लोगों ने एक चीज़ ज़रूर से नोटिस करवाई कमेंट में कि this is a fun to play game. आपको मज़ा बहुत आने वाला है गेम में। हाँ गेम बहुत पुरानी है तो ग्राफिक्स ऑफकोर्स उतने अच्छे खासे नहीं होंगे, बट अगर आप दूसरे एलियन games से कंपेयर करते हैं आपको मज़ा ज़रूर आने वाला है। एक अच्छा खासा Multiplayer गेम आपके फ़न टाइम के लिए। अगर आप वेलो खेल खेल के बोर हो गए हैं या फिर आप दूसरे Multiplayer गेम से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आउट हो गए हैं तो आपके लिए ऐसी games बहुत सही रहती है। थोड़ा आपके स्ट्रेस को आप बोल सकते हैं ये एज एन स्ट्रेस बस्टर आपके लिए एक्ट करेगा। तो ये हमारा फिफ्थ गेम था। फिफ्थ गेम और भी games हैं हमारे पास steam के बारे में, बट अगर मैं सारी की सारी games अगर एक ही वीडियो में बता दूं तो videos gonna be too long, और steam पे और भी free games आती रहती हैं। Rather than saying in a single video I will make it in part wise. आप समझ सकते हो क्योंकि और भी नई games पार्ट टाइम आती रहती है और कुछ games जो हैं वो हो सकता है पॉपुलैरिटी की वजह से पेड की तरफ भी स्विच कर ले।
तो अनटिल अनलेस हम लोग उस पर पूरा प्रॉपर रिसर्च ना कर लें तब तक हम उसको वीडियो में नहीं बता सकते। इसीलिए इसको मैंने एज एन सीरीज़ वाइज बनाया। और अगर आपने हमारे एपिक गेम्स के free games की सीरीज़ देखी है तो उस पर ऑलरेडी चार वीडियो पब्लिश हो चुके हैं। वो वो भी वहाँ पे भी आप जाके ट्वेंटी के ट्वेंटी गेम्स क्लेम कर सकते हैं। और steam के अगर ऐसे आपको और भी free games चाहिए, जैसा मैंने बोला हमको तो पता है, अगर आप लोगों को जानना है तो आप लोगों को कुछ नहीं कमेंट करके बताना है कि अगर आप लोगों को ऐसे गेम्स, ऐसे वीडियोस और भी चाहिए कि नहीं चाहिए। और अगर आपको एपिक गेम्स का एक और वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो फिर से मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata, bye bye.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Buzzing, got a feeling that it's gonna be a long night.